Hello friends, welcome to my channel G K cafe. बहुत ही अच्छी वीडियो बोल सकते हैं, बहुत ही डिमांडिंग वीडियो होती है जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं और नॉर्मली कॉमन क्वेश्चंस रहते हैं चीज़ों को लेकर। तो डिस्कस करेंगे मॉक टेस्ट के बारे में। बहुत से क्वेश्चन होते हैं, जैसे मैं आपको क्वेश्चन कुछ बताऊं कि जैसे आपके how to analyse your mock test, first question हो जाता है कि हमको अपने मॉक टेस्ट को एनालाइज कहाँ से करना है। जो सबसे इंपॉर्टेंट सेकंड क्वेश्चन है आपका कि best mock test कौन से हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा मार्केट में बहुत से मॉक टेस्ट हैं, उनमें कौन सा अच्छा होगा, इन सभी को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। फिर आपका ऑनलाइन ले कि ऑफलाइन ले, ये भी बहुत डाउट रहता है कि कई लोग बोलते हैं ऑफलाइन लीजिए मॉक टेस्ट को, उसको लगाइए, तो वो कितना हमारे लिए अच्छा है, वो सब देखेंगे इसके अंदर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो लास्ट में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको मॉक टेस्ट को लगाना है, ये बहुत ज़रूरी बन जाता है कि किस तरीके से आपकी अप्रोच होनी चाहिए। तो ये सभी को लेकर बहुत से डाउट थे मेरे पास और लगातार आते थे कि मॉक टेस्ट बता दीजिए, मॉक टेस्ट कौन से हमारे एग्जामिनेशंस के लिए अच्छे रहेंगे, ठीक है। और ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे रेलवेज़ हो, डी एस एस बी हो, एच एस एस सी हो, कहीं भी हो, क्योंकि मॉक टेस्ट तो सेम ही होते हैं एक तरीके से, क्योंकि कोई भी एग्जामिनेशन में की पॉइंट होता है मॉक टेस्ट। अगर हमारे मॉक टेस्ट हम लगा रहे हैं लगातार तो हमारे मार्क्स अच्छे आएंगे, नहीं लगा रहे तो उतना ही हमारा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा हमारे एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन में। तो सबसे पहली बात हम बात कर लेते हैं मॉक टेस्ट के बारे में। देखिए मॉक टेस्ट क्या होता है। सबसे पहली बात मैं आपको बताऊँ, ऑफलाइन और ऑनलाइन के बारे में बात कर लेते हैं कि ऑफलाइन हमको लेना चाहिए कि ऑनलाइन। तो मैंने आपको लास्ट टाइम कई बार बताया कि ऑफलाइन बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है, ठीक है। हमको मॉक टेस्ट पहले हमको ये पता होना चाहिए कि हमारा एम क्या है मॉक टेस्ट लगाने का। पहली चीज़ होती है एनालाइज करना कि आपकी प्रिपरेशन कहाँ पर चल रही है, ये तो फर्स्ट थिंग हो गई। सेकंड होता है टाइम मैनेजमेंट, ये बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि हमें टाइम मैनेजमेंट भी करना है, क्योंकि सभी को पता है वन डे एग्जामिनेशन में टाइम बहुत वैल्यू करता है। अगर टाइम नहीं रहा और हमने टाइम के हिसाब से नहीं करा तो हमको एग्जामिनेशन में उसका बहुत ही नेगेटिव रिजल्ट मिलता है। तो पहली दो चीज़ें तो मैंने आपको बता दी मॉक टेस्ट का, ये हमारा आइडियल या बोल सकते हैं कि एक तरीके से कह सकते हैं कि आपका एम होता है ये, ठीक है। सबसे पहली चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिए मैं आपको ऑफलाइन के बारे में बता दूं, ऑफलाइन में बेनिफिट क्या होता है, ऑनलाइन में क्या नहीं होता, वो चीज़ मैं आपको बताऊं। कई चीज़ें होती हैं जिसको हमें लिखने में बहुत ही हम एक तरीके से रेकलेस बिहेवियर करते हैं, मतलब कि लापरवाही करना। जैसे कि आपके सामने ऑफलाइन का आया मॉक टेस्ट, तो आप आपको कोई चीज़ डाउट आ रही है तो उसको आपने तुरंत वहीं पे लिख लिया और उसको याद कर लिया, तो लंबे समय तक याद रहता है। ऑनलाइन में आप मॉनिटर में तो लिख नहीं सकते, तो लोग उसको एनालाइज नहीं करते और उसको छोड़ देते हैं। सबसे वीक जोन यही माना जाता है, कोई भी एग्जामिनेशन को आप तैयारी कर रहे हैं तो उसको एनालाइज करना मस्ट होता है। कई लोग क्या करते हैं कि ड्यूटी समझते हैं कि भाई हमारे को एक तरीके से हमारे पास बाउंडेशन है कि हमको इसको कंप्लीट करना ही है, मॉक टेस्ट को देना ज़रूरी है, नहीं तो सिलेक्शन नहीं होगा। बट उसको अच्छे तरीके से ड्यूटी नहीं करते उसकी पूरी, मतलब कि आपको मॉक टेस्ट आपने लगा लिया, एनालाइज उतना ही करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो अगले मॉक टेस्ट में वही परेशानी सेम दिखेगी। तो उसको लिखना, एनालाइज करना, कहीं जगह लिखना, वो बहुत ज़रूरी है और लोग ये नहीं करते हैं। तो मॉक टेस्ट ऑफलाइन में ये बेनिफिट रहता है कि आपको कोई डाउट आ रहा है या आपकी जो क्वेश्चन गलत हुए तो आप वहीं पे नोट डाउन करते हैं, उसको वहीं लिख लेते हैं, तो दोबारा आप रिवाइज़ करने आएंगे तो दिक्कत नहीं होगी। ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन में ये नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है, बट लोग इतना एफर्ट लगाना पसंद नहीं करते कि पहले हम क्वेश्चन को देखें, उसको पूरा कॉपी या डायरी में लिखें, फिर उसको देख के फिर याद करें। इतना बहुत लंबा लेंदी प्रोसेस समझते हैं, इसलिए ये ज़्यादातर लोगों को बोल रहा हूँ मैं। वैसे अगर पढ़ने वाला बच्चा तो ऐसे भी करता है ऑनलाइन में, पहली चीज़ ये इसका फ़ायदा होता है ऑफलाइन का। ऑनलाइन का सबसे अच्छा प्रॉफिट जो फ़ायदा है, क्योंकि आपका पैटर्न ही एग्जामिनेशन का ऑनलाइन हो गया आज के टाइम पे, तो ऑनलाइन तो मस्ट है, ये नहीं कि इसको छोड़ दें। हाँ, ये हो सकता है कि ज़्यादा क्वांटिटी आप ज़्यादा किस पे ज़्यादा निर्भर करें, ऑफलाइन भी हो सकते हैं। जैसे आपको महीने में आप दो टेस्ट लगा सकते हैं ऑनलाइन, क्योंकि आप सभी को होता है चार्जेस लगते हैं, तो ऑफलाइन के लिए आप बुक ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं चीज़ें, उसको लगा लीजिए। नहीं तो ऑनलाइन अगर आपने पैकेज खरीद लिया है तो ज़्यादातर डिपेंड रखिए ऑनलाइन में, क्योंकि आपका पैटर्न ही ऑनलाइन है और आपको पूरा फ्रेंडली होना चाहिए आपके मॉनिटर से। और ज़्यादातर एक चीज़ और बता दूं, मोबाइल के साथ मॉक टेस्ट बिल्कुल मत लगाइएगा, लगाए तो मॉनिटर पे ही लगाएं, क्योंकि हमारा मॉक टेस्ट या हमारा पेपर वहीं पर होता है कि हमको कर्सर भी किस तरीके से चलाना आता है, वो भी हमको फ्रेंडली होना चाहिए। एग्जामिनेशन से पहले हमको पाँच छः मॉक टेस्ट तो लगाए होने ही चाहिए, नहीं तो फिर हमको नेगेटिव उसका रिजल्ट मिलेगा हमारे एग्जाम में। ये चीज़ें क्लियर हो गई। तो ऑफलाइन भी लगा सकते हैं, ऑनलाइन भी लगा सकते हैं, पर अगर आपके पास अच्छा है फाइनेंशियली आप ठीक है तो बिल्कुल ऑनलाइन पे ही डिपेंड रहिए, ऑफलाइन पे मत जाइए। अगर नहीं है आपके पास चार्जेस इतने नहीं है कि आप इतने चार्ज पे कर पाएँ, तो कोई भी किरण के आते हैं, कई आते हैं, आप उसको वहाँ पर कर लीजिए, बुक खरीद लीजिए, मॉक टेस्ट लगाइए, हर वीक में एक बार एनालाइज करिए, वहीं पर लिख लिख के देख लीजिए, वो भी एक अच्छा सोर्स है। बट ऑनलाइन पे ज़रूर जाना है, चाहे आपको कभी भी जाना है, ऑनलाइन के टेस्ट तो लगाने बहुत ज़रूरी है। तो ये दोनों चीज़ें क्लियर हो गई, क्योंकि लोग इसको लेके बहुत डाउटफुल रहते हैं। अब बात कर लेते हैं मॉक टेस्ट के बारे में। देखिए, मॉक टेस्ट का मैंने सबसे बड़ी चीज़ बताई थी एनालाइज करना, उसको बहुत ज़रूरी है। आप पहले मॉक टेस्ट लगाइए, देखिए ध्यान से कहाँ आपकी कमियाँ आई हैं, उनको किसी भी डायरी बना लीजिए, किसी भी चीज़ में नोट डाउन कर लीजिए वीक जोन को। फिर अगली बार दोबारा से देखिए कि आपको उस टॉपिक पे दिक्कत आई कि नहीं। नहीं आई तो ठीक है, अगर फिर दोबारा दिक्कत आई तो उसी जैसे मान के चल रहे हैं हम परसेंटेज परसेंटेज के क्वेश्चन आपको दोनों मॉक टेस्ट में दिक्कत करें तो वहीं आपने अपने चीज़ों को नोट डाउन करा, ये मेरा वीक जोन है। छः दिन में आपको तैयारी करनी है पूरी उसी टॉपिक पे, जैसे भी आपको टाइम देना है। फिर दोबारा मॉक टेस्ट लगाइए, देखिए आपका इंप्रूवमेंट मिलेगा। यही चीज़ होती है मॉक टेस्ट का बेनिफिट, इंप्रूवमेंट करने के लिए किया जाता है, बाकी और कुछ नहीं। दूसरा टाइम मैनेजमेंट तो आप सभी को धीरे धीरे हो ही जाता है जितना मॉक टेस्ट लगाते हैं, बट ये ज़रूरी है इंप्रूवमेंट कि आप किस क्वेश्चन को देख के हेजिटेट हो रहे हैं अपने एग्जाम में, कौन कितना टाइम ले रहा है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एनालाइज करने में एटलीस्ट दो से तीन घंटे तो दीजिए, बिल्कुल बारीकी से। ऐसा नहीं कि मॉक टेस्ट दिया और दे के तुरंत आगे बढ़ गए, वो बहुत दिक्कत करेगा। एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है और हो सके तो वीकली ही लगाइए, वीकली, ठीक है, सप्ताह में एक बार। कई लोग क्या देखता हूँ मैं कि आ, दो दो तीन तीन दिन में लगाते हैं, जैसे मॉक टेस्ट को एक तरीके से खाना है, ठीक है, ये थोड़ी है कि आपको तुरंत उसको देखा और लगाते रहे मॉक टेस्ट, ये नहीं होता। और ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट बच्चों के साथ क्या होता है कि मॉक टेस्ट को लगाते ही रहते हैं और एनालाइज बिल्कुल नहीं करते। तो वीकली लगाइए, अपने पूरे एक वीक की एक तरीके से रिपोर्ट कार्ड हो सकता है, उसको आप देख सकते हैं। संडे को बैठिए, एक घंटा डेढ़ घंटा जो भी लगा, फिर उसको एनालाइज करा, उस पर वीक जोन पे चेक करा, फिर उन छः दिनों में आपको उन चीज़ों पे काम करना है जो आपको मॉक टेस्ट में प्रॉब्लम क्रिएट करे थे।
क्लियर हो गया। अब सबसे बड़ी चीज़ देखिए, वीकली लगाना, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वीक में ही जो आपका वीक टॉपिक है उन पे ही काम करना है, फालतू चीज़ों पे नहीं। जैसा आपका प्रॉफिट एंड लॉस बार बार आपको ठीक कर रहा है, हर mock test में आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं कि वीक टॉपिक को छोड़ के उस पर बार बार काम कर रहे हैं, तो उसमें टाइम ना दें, वीक टॉपिक पे ही काम करें। तो क्लियर हो गई। ऑफलाइन बता दिया, mock test की वैल्यू बता दी। अब best mock test कौन से, तो मैं आपको कहूँगा कोई भी best mock test नहीं होते और सारे ही होते अगर हम ऐसे देखें तो, क्योंकि देखिए मार्केट में जो भी आपको प्रोवाइड करा रहा है वो अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट देता है। मैंने सभी के mock test लगा रखे हैं, एसएससी ट्यूब के भी लगाए हैं, आपका टेक्स्ट बुक के भी लगा रखे हैं, सभी अच्छा कंटेंट देते हैं आपको। अगर मैं बोलूँ तो आप एसएससी के हिसाब से बता रहा हूँ, रेलवेज़ के हिसाब से बता रहा हूँ, सभी अच्छा देते हैं। जहाँ भी अच्छा लगता है वहाँ देखिए, क्योंकि मैं किसी को प्रमोशन करने के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ, मैं आपको बस एक सजेशन दे रहा हूँ। कहीं से भी जाके आप परचेज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं। नहीं तो आपको अगर सबसे अच्छा ऑप्शन होता है तो वो करिए आप, बिल्कुल बहुत अच्छा ऑप्शन है। वीकली टेस्ट आता है या आप बोल सकते हैं मंथली एक टेस्ट आता है, लाइव टेस्ट। वो लाइव टेस्ट को ज़रूर दीजिए क्योंकि वो बहुत ज़रूरी होता है। उसमें लाइव टेस्ट में सारे बच्चे उसी समय एग्जामिनेशन को देते हैं, उससे आपको रैंक ओवरऑल पता चल जाती है। वैसे तो ये इतने एडवांस हो गए mock test सारे, इनमें आपको रैंक ऑटोमेटिकली पता चल जाती है, बट लाइव टेस्ट की बात अलग होती है। उसमें बहुत ब्रिलियंट बच्चे बैठते हैं और उसी में आपको अपनी प्रिपरेशन देखनी है कि मैं ऑल इंडिया लेवल में कहाँ बैठा हुआ हूँ। तो वो, और सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, लाइव टेस्ट में वो फ्री होता है, तो आपको ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं है कहीं से mock test. ये टारगेट लगाइए कि मेरे को लाइव टेस्ट कौन सी जगह से आ रहा है। जैसे आपका टेक्स्ट बुक भी लाइव टेस्ट फ्री में देता है, एसएससी ट्यूब देता है, बहुत बड़े बड़े प्लेटफॉर्म है, आपको सभी के नाम पता होंगे, तो उनको लाइव टेस्ट लगाइए, बहुत मोर देन सफिशिएंट है। उसमें एक तो आपको बेनिफिट होगा, लाइव टेस्ट में ऑल इंडिया लेवल का आपको रैंक पता चलेगी, किस हिसाब से बच्चों ने कितनी तरीके से मार्क्स लाए हैं, सभी चीज़ आपको वहाँ पे क्लियर हो जाएगी। तो ये बहुत ज़रूरी है, लाइव टेस्ट ज़रूर लगाएं अगर आपने परचेज़ किया है तो भी, नहीं कराए तो भी, क्योंकि आपको बहुत ज़रूरी है एनालाइज करना अपनी प्रिपरेशन को। और मैं किसी को रेकमेंड नहीं करूँगा, मैंने आपको बता दिया सारे mock test अच्छे होते हैं, कोई सा भी ले सकते हैं, या आपको अपने हिसाब से अपनी पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा अच्छा लग रहा है वो देखना ज़रूरी है। क्योंकि देखिए मेरे लिए ज़रूरी नहीं है जो मेरे को अच्छा लगा वो आपको अच्छा लगे। तो हर चीज़ में, हर mock test में कुछ कमियाँ होती है, कुछ खूबियाँ होती है, तो आपको ही एनालाइज करना पड़ेगा दोस्तों से, या एक तरीके से फ्री ट्रायल भी आते हैं इनके, तो आप देख सकते हैं। जब से इंपॉर्टेंट जो लास्ट का क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा था वो है सेपरेट टेस्ट। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर किसी को HISTORY, स्टैटिक जीके और वोकेबुलरी को लेकर दिक्कत है, क्योंकि मुझे अपने टाइम पे बहुत दिक्कत हुई थी और इनका वेटेज बहुत ज़्यादा है रेलवेज़ के एग्जामिनेशन में, एसएससी में, तो इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने ई बुक बना रखी है, नहीं तो व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ से आप मुझे ले सकते हैं मुझसे ई बुक। मैंने इसके ऊपर देखिए बहुत प्रॉपर करके डिटेल में बना रखी है, बहुत लोगों को पसंद आई थी। मैं ये बोलूँगा आपको ल्यूसेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं अगर आप इन टॉपिक को लेकर चल रहे हैं जो मैंने आपको इसके ऊपर बना रखी है, जैसे स्टैटिक जीके और HISTORY. कई लोग बोल रहे हैं आगे बनाइए, तो मैं कोशिश करूँगा। तो ये याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने सारे प्रीवियस ईयर्स एसएससी जो भी एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें स्टैटिक जीके और HISTORY पूछी जाती है, ऑब्वियसली सभी पूछी जाती है, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। टॉपिक वाइज, स्टोरी वाइज और डिटेल में विद प्रीवियस ईयर्स मैंने आपको बता रखा है। तो आप इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो के, नहीं तो नंबर आपको मैसेज में शो हो रहा होगा स्क्रीन पर, आप इसमें मेरे को मैसेज करके ले। कोई भी mock test लगा रहे हैं, ऑफलाइन लगा रहे हैं, ज़्यादातर कोशिश करिए ऑफलाइन में। अगर हम टेस्ट लगा रहे हैं तो सेपरेट टेस्ट जरूर लगाएं। सेपरेट मतलब सेपरेट सब्जेक्ट वाइज, क्योंकि हमारे को, मैंने आपको पहले ही बोला था, एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है और दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें एनालाइज करना बहुत ज़रूरी हो जाता है, इंग्लिश और मैथ। मैथ तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें टाइम टेकिंग आपका देखा जाता है, आपने कितना टाइम लिया है एक मॉक टेस्ट को करने में। तो ज़रूरी क्या है कि सेपरेट लगाइए, पच्चीस क्वेश्चन को अपने हिसाब से एक बाउंडेशन बना लीजिए, इतने टाइम के अंदर आपको एग्जाम में इतना कंप्लीट करना ही है। जैसे मैं हमेशा क्या करता था, पहला जीके उठाता था क्योंकि मेरा बहुत मजबूत टॉपिक था जीके। फिर उसके बाद मैं बात करता था आपका, जैसे फिर मैं रीजनिंग में चले जाता था, क्योंकि मॉक टेस्ट लगाने का तरीका होना चाहिए, ये भी आपको मैं बता रहा हूँ, ये भी आप कर लीजिएगा। तरीका सबसे अच्छा आपका जो सबसे मजबूत टॉपिक है या आपको लगता है जिसमें मेरे को ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, उस टॉपिक को उठाए। जैसे जीके हमेशा स्टार्टिंग में रखना चाहिए, लास्ट में नहीं, क्योंकि वो एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको आता है तो आता, नहीं आता तो छोड़ देते हैं, और आपका दिमाग उसके हिसाब से कंफर्टेबल फील करता है। आप स्टार्टिंग में अगर मैथ लेके बैठ जाएंगे, क्योंकि माइंड को भी थकाना पड़ता है थोड़ा बहुत, क्योंकि आप सभी को पता है क्रिकेट या कोई भी खेल खेलते समय वार्म अप करना बहुत ज़रूरी होता है। वार्म अप किस लिए किया जाता है कि गर्म हो जाए बॉडी, उसके हिसाब से कंपेटेबल हो जाए हमारे कंडीशन के हिसाब से, इसलिए दिमाग को थोड़ा बहुत चलाएं। तो सबसे पहले जीके को स्टार्ट करें, फिर उसके बाद आपको करना है तो आप इंग्लिश से ले सकते हैं या रीजनिंग पर मैं बोलता हूँ रीजनिंग पहले लें, रीजनिंग को पच्चीस क्वेश्चन को करें उसके बाद, क्योंकि फिर आपका दिमाग उस हिसाब से खुलने लग जाता है, फिर उस हिसाब से कंपेटेबल हो जाता है आपके एग्जामिनेशन में। फिर उसके बाद इंग्लिश ले सकते हो, लास्ट में एकदम मैथ में ले, क्योंकि उतने टाइम तक आपको पहुँचते पहुँचते बहुत अच्छे से दिमाग खुल जाता है, बिल्कुल कंडीशन आपके हिसाब से जाती है। तो मैं बोलूँगा मैथ्स को एकदम लास्ट में ले, तो सेपरेट ज़रूर लगाएं और उस हिसाब से आपको टाइम हिसाब से बांट देना है कि मुझे मैथ्स को इतने टाइम के अंदर ही करना है, बस ये हमारा टारगेट होना चाहिए, इससे फालतू जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मान के चलिए आपके साठ मिनट का टाइम आपने बांध रखा है, पाँच मिनट आपने जीके, ठीक है, दस मिनट आपने अपनी इंग्लिश को दे दिया, बाकी आपने पंद्रह मिनट आपने रीजनिंग को दे दिया, लास्ट का टाइम बिल्कुल आपको एक तरीके से उसमें दे देना है मैथ्स में। तो ये कहाँ से आएगा आपको, सेपरेट टेस्ट ही आएगा, क्योंकि आपकी आदत होगी कि मैं मॉक टेस्ट में पच्चीस क्वेश्चन मैथ्स के पच्चीस मिनट में निपटा देता हूँ, वो सेपरेट टेस्ट से ही आपकी पावर बढ़ती है, क्योंकि मैं खुद सेपरेट टेस्ट ही लगाता था, कोई नहीं बताता ना कोई लगाता है, और इसका मुझे बहुत बेनिफिट हुआ था, क्योंकि मैं ओवरऑल क्या करता था, इकट्ठे सारे मॉक टेस्ट लगा लेता था सारे सब्जेक्ट के, पर उसमें मुझे ये समझ में नहीं आता था कि मैंने टाइम को कितना दिया कौन से सब्जेक्ट को। जब तक आप अपने एक एक सब्जेक्ट को अपने हिसाब से टाइम नहीं देंगे, जैसे कि इंग्लिश का मॉक टेस्ट लगाइए सेपरेट वीकली कि आपको दस मिनट के अंदर आपको कंप्लीट करनी है इंग्लिश, या बारह मिनट, फिर रीजनिंग का भी आप सेपरेट लगाइए, उसमें भी आप हिसाब से करिए, तो आपको पेपर में इतनी दिक्कत नहीं आएगी। तो ओवरऑल आपको मैंने सब चीज़ें बता दी। मॉक टेस्ट से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन बहुत होते हैं जो लोगों को फेस करने पड़ते हैं, तो बस यही कहूँगा इसी तरीके से करिए, हंड्रेड परसेंट अप्रोच आपकी बेनिफिशियल रहेगी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही, thank you.